Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आज मैं आपको दो तीन तरह के सेंटेंसेस बनाना सिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले मुझे किसी ने कमेंट करके पूछा था कि I know और I knew में क्या डिफरेंस होता है। ये बहुत ही बेसिक था, तो मैंने सोचा आपको क्यों ना वीडियो में बताऊं। तो मुझे अगर आपको कहना है कि मुझे पता है, यानी कि अगर आप कह रहे हैं कि पता है, तो आप कहेंगे I know, I know, मुझे पता है। लेकिन अगर आप कहते हैं कि मुझे पता था, यानी कि अब आप पास्ट की बात कर रहे हैं, अब आप बीते हुए कल की बात कर रहे हैं कि मुझे पता था, तब आप बोलेंगे I knew, I knew. बस इतना सा डिफरेंस होता है। यानी कि जब आप प्रेजेंट की बात करें तो आप बोलेंगे I know, और जब आप पास्ट की बात करेंगे कि मुझे पता था तो आप कहेंगे I knew. Okay, उसी तरह से एक और मेरे, मेरे पास सवाल आया था कि अगर आपको कहना हो कि मेरे पास अल्फाज नहीं है, यानी कि मेरे पास कोई वर्ड्स नहीं है, तो आप कहेंगे I have no words, I have no words. चलें अब अपनी क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले तुम इतने, तुम इतने या तुम इतना क्यों, अगर आपको यही केवल ट्रांसलेट करना हो तो आप कहेंगे why are you so, why are you so. अब मैं आपको इससे कई सेंटेंसेस बनाना बताऊंगी why are you so से। ओके, जैसे कि सबसे पहला कि तुम इतने सुंदर क्यों हो, तुम इतने सुंदर क्यों हो, ये एक कॉम्प्लीमेंट्स की तरह भी हो सकता है। तुम इतने सुंदर क्यों हो, why are you so beautiful, why are you so beautiful. So का मतलब होता है इतना या इतने, सो ब्यूटीफुल यानी कि इतने सुंदर, क्यों यानी कि why are you यानी कि तुम हो, तुम इतने सुंदर क्यों हो, why are you so beautiful, why are you so beautiful. उसी तरह से अगला, तुम इतने शांत क्यों हो, why are you so quiet, why are you so quiet. Quiet का मतलब शांत, why are you so quiet, तुम इतने शांत क्यों हो। ओके, तो why are you so का मतलब तुम इतना या तुम इतने क्यों। नेक्स्ट देखिए, अब मैंने लिखा कि तुम इतनी प्यारी क्यों हो। जब कभी छोटे छोटे बच्चों को देखते हैं तो हम लोग ऐसे तुम इतनी प्यारी क्यों हो ऐसे बोलते हैं। तो अगर आपको ये चीज़ English में कहनी है तो आप कहेंगे why are you so cute, why are you so cute. Okay, यानी कि तुम इतनी प्यारी क्यों हो, why are you so cute. और फिर नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, अब मैंने लिख दिया कि तुम इतने खुश क्यों हो। जब आप किसी को ज़्यादा ही खुश देखते हैं तो आप ऐसे बोलते हैं तुम इतने खुश क्यों हो, तुम इतने खुश क्यों हो, तो आप कहेंगे why are you so happy, why are you so happy, तुम इतने खुश क्यों हो, why are you so happy. Okay, अब मैंने लिखा कि तुम इतने सुंदर क्यों हो? अगर लड़का है तो आप उसके लिए हैंडसम वर्ड का इस्तेमाल करें। Why are you so handsome तुम इतने सुंदर क्यों हो? Why are you so handsome why are you so handsome तुम इतने सुंदर क्यों हो? ओके, तुम इतनी प्यारी क्यों हो? Why are you so cute तुम इतने खुश क्यों हो? Why are you so happy तुम इतने सुंदर क्यों हो? Why are you so handsome why are you so handsome next sentence है, अब मैंने लिखा कि तुम तुम इतने लेट क्यों हो? जब कोई ज़्यादा लेट हो जाता है तो हम ऐसे बोलते हैं कि तुम इतने लेट क्यों हो? Why are you so late why are you so late तुम इतने लेट क्यों हो? Why are you so late जब कोई ज़्यादा ज़िद्दी होता है और हम ऐसे बोलते हैं कि तुम इतने ज़िद्दी क्यों हो? तुम इतने ज़िद्दी क्यों हो? तो आप कहेंगे वाई आर यू सो ज़िद्दी की English क्या होती है? Stubborn why are you so stubborn why are you so stubborn तुम इतने ज़िद्दी क्यों हो? Why are you so stubborn stubborn okay तुम इतनी दूर क्यों हो? तुम इतनी दूर क्यों हो? Why are you so why are you so far away why are you so far away तुम इतनी दूर क्यों हो? Why are you so far away तुम इतने ज़िद्दी क्यों हो? Why are you so stubborn तुम इतने लेट क्यों हो? Why are you so late why are you so late उसी तरह से अगला, अब मैंने कह दिया कि तुम इतने गंभीर क्यों हो? तुम इतने गंभीर क्यों हो? तो सेम आपको बस गंभीर की English पता होनी चाहिए। English क्या है गंभीर की? सीरियस। तुम इतने गंभीर क्यों हो? Why are you so serious why are you so serious तुम इतने गंभीर क्यों हो? Why are you so serious okay चलें एक सेंटेंस आप सभी के लिए, इसे आप ट्रांसलेट करके बताएँ। तुम इतने स्वार्थी क्यों हो? अगर आपको ये कहना है English में तो आप कैसे कहेंगे? तुम इतने स्वार्थी क्यों हो? ओके चलिए मैं अब आपको एक और तरीके का सेंटेंस बताऊंगी। जैसे कि अभी आपको मैंने बताया कि सो का मतलब होता है इतना, इतने। उसी तरह से सो मच का मतलब भी होता है इतना। ठीक है, so so much. So much का मतलब भी इतना। जैसे कि तुम इतना क्यों पढ़ाई करते हो? तुम इतना क्यों पढ़ाई करते हो? तो आप कहेंगे why do you why do you आपको पता होगा ताती के साथ do does का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, प्रेजेंट में। तो तुम इतना क्यों पढ़ाई करते हो? Why do you study so much why do you study so much so much का मतलब इतना, क्यों का यानी कि वाई क्योंकि English वाई पढ़ाई की स्टडी करते, यहाँ पे ताती है, इसलिए आप डू लगाएँगे। यू के साथ डू लगाएँगे और अगर ही होता या शी होता, इनके सिंगुलर होता है तो आप डस का इस्तेमाल करते। ये बेसिक है रूल ओके तुम इतना क्यों फ़ोन चलाते हो? अक्सर बोलते हैं कि तुम इतना फ़ोन क्यों चलाती हो या क्यों चलाते हो? तो आप कहेंगे why do you use mobile so much why do you use mobile so much तुम इतना फ़ोन क्यों चलाते हो या तुम इतना क्यों फ़ोन चलाते हो? Why do you use mobile या फ़ोन सो मच तुम इतना क्यों खाते हो? Why do you eat so much why do you eat so much तुम इतना क्यों खाते हो? Why do you eat so much तो सो मच का मतलब इतना। Move to the next one जब कोई बहुत ज़्यादा बोलता है और हमें कहना होता है कि तुम इतना क्यों बोलते हो? तुम इतना क्यों बोलते हो? तो इसको आप कैसे ट्रांसलेट करेंगे? आप सिंपल आप कहेंगे why do you why do you talk so much why do you talk so much why do you talk so much तुम इतना क्यों बोलते हो? Why do you talk so much तुम इतना क्यों खेलते हो? तुम इतना क्यों खेलते हो? तो आप कहेंगे why do you play so much why do you play so much तुम इतना क्यों खेलते हो? Why do you play so much मैं आपको एक ही तरह के सेंटेंसेस इसीलिए बताती हूँ ताकि आपको समझ में आए। आप एक तरह के सेंटेंसेस जब कई लगाते हैं तो आपको वो चीज़ रवा हो जाती है। Okay why do you play so much तुम इतना क्यों खेलते हो? अब मैं आपको बताऊँगी लुकिंग फॉर का इस्तेमाल। लुकिंग फॉर का मतलब क्या होता है? लुकिंग फॉर का मतलब कहीं कहीं पे तलाश का निकलता है तो कहीं कहीं पे ढूंढ रहा हूँ या ढूंढ रहे थे, ठीक है, इस तरह से इसका इस्तेमाल होगा। अब चलें इसे सेंटेंस में इस्तेमाल करके देखते हैं। जैसे कि मैं एक नौकरी ढूंढ रहा हूँ। तो मैं एक नौकरी ढूंढ रहा हूँ। चले मैं इसे आपको बिल्कुल बारीकी से समझाती हूँ। आई का मतलब मैं, एम का मतलब हूँ, लुकिंग फॉर का मतलब ढूंढ रहा, ए का मतलब एक, नौकरी यानी कि जॉब। मैं एक नौकरी ढूंढ रहा हूँ। I am looking for a job बन गया ना? आई का मतलब मैं, एम का मतलब हूँ, ढूंढ रहा यानी कि लुकिंग फॉर। एक के लिए आपने ए का इस्तेमाल किया और नौकरी के लिए आपने जॉब का इस्तेमाल किया। I am looking for a job मैं एक नौकरी ढूंढ रहा हूँ। माँ तुम्हें ढूंढ रही थी, अब यहाँ पे थी तो आपने वॉज का इस्तेमाल किया। कौन? मॉम। तो mom was looking for you यानी कि तुम्हें you, looking for ढूंढ रही, ठीक है, थी, was, mom was looking for you, mom तुम्हें ढूंढ रही थी यानी कि माँ तुम्हें।
ढूंढ रही थी। तुम क्या ढूंढ रहे हो? अब आप सिंपल बोलेंगे what are you looking for what are you looking for तुम क्या ढूंढ रहे हो? What are you looking for okay मैं खाने के लिए कुछ ढूंढ रहा हूँ। मैं खाने के लिए कुछ ढूंढ रहा हूँ। तो आप कहेंगे I am looking I am looking for something to eat something to eat यानी कि कुछ खाने के लिए समथिंग टू ईट कुछ खाने के लिए ढूंढ रहा हूँ मैं, कुछ खाने के लिए ढूंढ रहा हूँ मैं। I am looking for something to eat मैं अपनी किताबें ढूंढ रहा हूँ, इसे कैसे बोलेंगे, ये आपके लिए है। इसे आप ज़रूर ट्रांसलेट करके बताएँ कि मैं अपनी किताबें ढूंढ रहा हूँ। ओके सो आज की क्लास में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए अगर हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.